बाप आए तो है हमको वर्षा, ये स्वर्ग का वर्षा देने के लिए। फिर आधा kalpa स्वर्ग में राज करेंगे और फिर आधा kalpa रावण। आधा kalpa के बाद रावण श्राप देते हैं। जब रावण श्राप देते हैं तो तुम सब दुखी तमो प्रधान बन जाते हो। फिर से बाप आकर के सुखी बनने का वरदान देते हैं। ऐसे नहीं बाप ये ऐसे नहीं वरदान देते हैं बच्चे चिरंजीवे भव, परंतु बाप कहते हैं बच्चे मुझे याद करो तो इस जन्म सहित जो भी जन्म जन्मांतर के तुम्हारे पाप है वे सब भस्म हो जाएंगे। यथार्थ रीति से याद, इसको ही तो योग अग्नि कहा जाता है। रावण राज में सबको पतित तो जरूर बनना ही है। पतित और पावन आत्मा ही बनती है। परमात्मा तो सदैव पावन है, वो सबको पावन बनाते हैं। पतित बनाता है रावण। सतयुग में तो ये विकार रावण पांच विकार होते ही नहीं। सतयुग तो है संपूर्ण निर्विकारी दुनिया। तब तो देवताओं के आगे जाकर के गाते हैं आप सर्वगुण संपन्न, हम नीच पापी कामी कपटी, कितने अपने को टाइटल दे देते हैं। ये महिमा आप सर्वगुण संपन्न है, सोलह कला संपूर्ण है, ये महिमा शिव के आगे नहीं गाएंगे। देवताएं जो पावन बनते हैं और फिर वही पतित भी बनते हैं। ये सारा खेल है। बाप सुखधाम बनाते हैं, शिव को ही तो बाप कहते हैं। शिव और शालिग्राम, परमात्मा और आत्माएं। रुद्र यज्ञ में एक बड़ा शिवलिंग रख बनाते हैं, बाकी सब छोटे छोटे शालिग्राम बच्चे बनाते हैं। बच्चे बनाते हैं ना, शालग्राम माना बच्चे। हम आत्माएं चौरासी जन्म लेती हैं। दूसरे धर्म वालों के लिए चौरासी जन्म नहीं कहेंगे। सिख धर्म वाले पाँच सौ वर्ष में कितने जन्म लेते होंगे?
हम कितने लेते हैं, ये बाप ही आकर के हमें समझाते हैं। ब्राह्मणों की चोटी तो मशहूर है ना, सच्चे ब्राह्मण होते ही है इस संगम पर। तो हम सब है कौन? हम सब है कौन? बोलो, सच्चे ब्राह्मण। ये है कल्याणकारी युग, यहाँ ही तुम सबका कल्याण होता है। रावण तो अकल्याण करते हैं, बाप आकर के सबका कल्याण करते हैं। इसलिए बाप की मत पर चलकर अपना भी कल्याण करना चाहिए और सर्व को ये कल्याण का रास्ता बताना चाहिए। श्रीमत शिव भगवानुवाच। शिव बाबा जन्म नहीं लेते हैं, परंतु वो प्रवेश करते हैं। जन्म तो तब कहें जब किसके द्वारा पालना लेवे। शिव बाबा कभी किससे पालना नहीं लेते हैं। सिर्फ शिव बाबा कहते हैं तुम बच्चे मेरी श्रीमत पर चलो, तब ही तुम स्वर्ग के मालिक बनेंगे। मुझे तो स्वर्ग का मालिक बनना ही नहीं है, मैं स्वर्ग तुम बच्चों के लिए ही आकर के रचना हूँ। मैं तो हूँ ही अभोक्ता। भोक्ता भी हम बच्चे तो भोगते हैं, सुख भोगते हैं तो फिर दुख भी भोगो। इसलिए बाप सुख दुख से न्यारा। अब बाबा हम बच्चों को कहते हैं तो बच्चे ये समझना चाहिए। क्या समझना चाहिए? बाबा जो विश्व का रचता, जो विश्व का रचता कहें अथवा स्वर्ग का रचता है, बा, वो बाबा हम आत्माओं को समझा रहे हैं। अभी आत्मा ही तो समझती है, आत्मा ही बैरिस्टर बनती है, आत्मा ही इंजीनियर बनती है। मैं फलाना हूँ ये कौन कहता है? कहने वाली तो आत्मा ही है। तो आत्मा ने ही कहा, हमारी आत्मा ने क्या कहा जब आपने पहचान दी? आत्मा ने कहा हम देवता थे, फिर आठ जन्म के बाद क्षत्रिय बने, फिर क्षत्रियपन में बारह जन्म लिए और फिर फिर नीचे पावन से फिर धीरे धीरे पतित बनते गए। बाप कहते हैं बच्चे अब तो आत्म अभिमानी बनो। अब ये सब बड़ी समझने की बातें हैं। आत्मा कहती है मैं सतयुग में थी तो महान आत्मा थी, कलयुग में क्या बन गई? महान पाप आत्मा। सबसे महान ते महान कौन? सबसे महान ते महान आत्मा है एक परम आत्मा, अर्थात परमात्मा, जो सदैव पवित्र है। यहाँ तो सृष्टि पर तो सदैव पांच हजार वर्ष ही पवित्र कोई मनुष्य रह नहीं सकते, क्योंकि सदैव तो सुख धाम नहीं रहता है। पवित्र तो केवल सुख धाम में ही रहते हैं। त्रेता में भी कुछ कम होते जाते हैं। अभी तो तुम सबकी है चढ़ती कला, तो अब तुम्हें याद रहे कि हम अभी स्वर्ग के मालिक बनते हैं, फिर स्वर्ग के बाद आएंगे त्रेता में। त्रेता आने से दो कला कम हो जाएंगी। फिर द्वापर में, द्वापर में तो पांच विकारों का ग्रहण लगना शुरू हो जाएगा। अब बाप कहते हैं इन पांच विकारों का दान दो तो तुम्हारा ग्रहण उतर जाए, फिर तुम सत्युगी संपूर्ण देवता बन जाएंगे। पहले पहले उसके लिए देह अभिमान तो छोड़ो, काम विकार का तो दान दो। अंत में आकर के नष्टो मोहा पूरा पूरा बनेंगे। अभी तुम आत्माओं को स्मृति आई है, बाप ने ये सारी बातें समझाती है। बाबा कहते हैं अभी तुम आत्माओं को स्मृति आई है। क्या स्मृति आई? बरोबर हमने चौरासी जन्म भोगे हैं।
द्वापर से लेकर रावण ने श्रापित किया, इसलिए हम सब दुखी हो गए। क्या द्वापर के राजा रानी बीमार नहीं पड़ते होंगे? ये भी तो दुख हुआ ना। अब तो ये है ही दुख की दुनिया। सत्युग है ही सुख धाम। भग इसलिए अब बच्चों को भगवान की श्रीमत माननी चाहिए। बेहद के बाप जो तुम्हें मत देते हैं, मानेंगे तो उनको सपूत बच्चा माना जाएगा, और न मानेंगे तो उनको क्या कहेंगे? सपूत के अल्टरनेट समझ जाओ। कपूत बच्चे को बाप से क्या वर्षा मिलेगा? सपूत बच्चे ही तो वर्षे के अधिकारी बनते हैं, जो स्वयं पवित्र बन करके औरों को पवित्र बनाते हैं। बेहद का बाप तुम आत्माओं को ही पढ़ाते हैं। हे आत्माएं, बाबा पूछते हैं, हे आत्माएं कानों से सुनती हो? बोलो, हे आत्माएं कानों से सुनते हो? क्या बोलेंगे बड़े आवाज से? क्या बाबा बताते हैं कि अब बच्चों को श्रीमत को मानना चाहिए। बाबा कहते हैं, वो बाप बच्चे जवाब देते हैं, हे आत्माएं कानों से सुनते हो? कहते हैं हाँ बाबा, हम आपकी श्रीमत पर चल करके जरूर श्रेष्ठ बनेंगे। बोलो क्या सिखाया बाबा ने? हे आत्माएं सुनते हो? बोलो हाँ बाबा, हम आपकी श्रीमत पर चल करके श्रेष्ठ बनेंगे जरूर। ऊंचते ऊंचे भगवान तो जरूर है, भगवान तुम्हें पद भी तो ऊंचते ऊंच ही देगा। स्वर्ग का वर्षा देते हैं आधा कल्प के लिए, कोई कम बात हो रही है। लौकिक बाप से तो हद का वर्षा मिलता है, <clears throat> अल्पकाल का सुख। कलयुग में तो वो सुख भी है कांग विष्ठा के समान। इसलिए देखो संन्यासी बेचारे घर बार छोड़ करके चले जाते हैं। वे गृहस्थ धर्म को नहीं मानते हैं, कहते हैं गृहस्थ में रह करके हम भगवान को पा नहीं सकते। अब ये गृहस्थ धर्म वो सतयुग में ही है, कलयुग में तो धर्म नहीं रहा ना।
अच्छा, बाबा कहते हैं अभी तुम बच्चे इस पढ़ाई से विष्णुपुरी में जाते हो, उसके लिए परमपिता परमात्मा तुमको पढ़ा रहे हैं। भक्तों को तो ये पता ही नहीं है कि भगवान है कौन, कब आता है, उनका कर्तव्य कौन सा है, कैसे वो आकर के पतितों को पावन बनाते हैं, ये कोई नहीं जानते हैं। अभी बाबा कहते तुम बच्चे पावन बन रहे हो, दुनिया उस पतित पावन को याद कर रही है और तुम्हें पतित पावन बाप पावन बना रहे हैं। दुनिया ये नहीं जानती कि वो कैसे पतित से पावन बनाते हैं। अभी तुम संगम युग पर खड़े हो, बाकी तो सब है कलयुग में। वे समझते हैं, मनुष्य तो क्या समझते हैं, कलयुग तो अजन बच्चा है, अजन चालीस हजार वर्ष पड़ा है। मनुष्य देखो क्या क्या बोलते हैं, जब कल्प ही पांच हजार वर्ष का है। अभी बाबा कहते तुम बच्चे जानते हो अब तो कलयुग का विनाश होने पर ही पहुंच गया है, अभी तो तुम्हें सतयुग में जाना है। बाप ने अभी तुम्हें स्मृति दिलाई है। क्या स्मृति दिलाई है? मैं kalpa kalpa आता हूँ, तुमको बेहद का स्वर्ग का वर्षा कर देता हूँ। तो अब तो बाप से पूरा पूरा वर्षा लेना चाहिए ना। बाप ऐसे थोड़े ही कहते हैं कि यहाँ ही बैठ जाओ, माना बाप के पास ही आके बैठ जाओ। बाप तो कहते हैं बच्चे भल घर गृहस्थ में रहो, सिर्फ पवित्र रहो और ये सृष्टि चक्र फिराते रहो, तभी तुम नष्टो मोहा बन जाएंगे। बस एक शिव बाबा की याद रहे, दूसरा न कोई। बाबा कहते हैं अभी तुम जानते हो कि अब ये हमारा बाप के साथ नया संबंध जुट रहा है, इसलिए पुराने संबंध में ममत्व नहीं रहना चाहिए। बस अब तो तुम्हारा ममत्व नई दुनिया नई राजधानी से ही रहना चाहिए, क्योंकि देखते हो अब तो मौत बिल्कुल सिर पर सवार है।
तैयारियां होती रहती है, सुनते रहते हैं ना समाचार, कहाँ कैलामिटीज, कहाँ लड़ाइयाँ, कहाँ आपस में झगड़े। तो बाबा कहते हैं अब तो ये सारी तैयारियां हो चुकी है, होती रहती है। अब तो है ही अकाले मृत्यु का समय। सतयुग में अकाले मृत्यु होता ही नहीं, पर समय पर ही एक पुरानी खाल छोड़ के नई ले लेते हैं। परंतु कलयुग में नहीं पहचाने, अपने को जानते नहीं, बाप को जानते नहीं, तो उन्हों के पास स्वयं की नॉलेज नहीं, तो ये कैसे जानेंगे कि हमको शरीर छोड़ना है, कब छोड़ना है और कैसे छोड़ना है। ये तो सतयुग में अकाले मृत्यु नहीं होता। समय आने पर जब आयु का समय पूरा होता है तब उनको ये संकल्प आता है और एक पुरानी खाल छोड़ नई ले लेते हैं। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रेत मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। अब फिर सुनेंगे, क्या सुनेंगे? हाँ, सारी Murli का सार आ गया बुद्धि में। बार बार बाबा ने याद दिलाया है तो बुद्धि में पक्का हो जाना चाहिए। और फिर याद रहे, हाँ, Murli के बाद दस मिनट योग में बैठना है। धारणा के लिए मुख्य सार, स्वदर्शन चक्र फिराते पूरा पूरा नष्टो मोहा बनना है। मौत सिर पर सवार है, इसलिए सबसे ममत्व निकाल देना है। दूसरी पॉइंट, बाप से वर्षा लेने के लिए क्या है जवाब? हाँ, याद है? बाप से वर्षा लेने के लिए पूरा पूरा श्रीमत पर चलना है। आत्म अभिमानी बनकर सपूत बच्चा बनना है। आज का वरदान, तपस्या द्वारा सर्व कमजोरियों को भस्म करने वाले फर्स्ट नंबर के राज अधिकारी भव। तपस्या द्वारा सर्व कमजोरियों को भस्म करने वाले फर्स्ट नंबर के राज अधिकारी भव। फर्स्ट जन्म में फर्स्ट नंबर के आत्माओं के साथ राज अधिकार प्राप्त करना है तो जो भी स्वयं में कमजोरियां हैं उन्हें तपस्या के योग अग्नि में भस्म करो। मन बुद्धि एकाग्र करना अर्थात एक ही संकल्प में फुल पास होना है, एक ही संकल्प में रहना। अगर मन बुद्धि जरा भी विचलित हो तो दृढ़ता से अंदर में पक्का अपने से प्रॉमिस करो, एकाग्र बनो। व्यर्थ संकल्पों की समाप्ति ही संपूर्णता को समीप लाएंगी। अब स्लोगन है, समय को गिनती करने वाले नहीं। अब कितना बाकी समय है, बाकी समय कितना, क्या जल्दी होने वाला है? आप तब एक दो से पूछते हैं। समय को गिनती करने वाले नहीं बनो, परंतु बाप के व स्वयं के आत्मा के गुणों की गिनती करते स्वयं को संपन्न बनाओ। समय को गिनती नहीं करो, परंतु परमात्मा के गुणों और आत्मा के गुणों को गिनती कर स्वयं को संपन्न बनाओ। Omshanti शांति शांति।